कि इस वीडियो में हमारे पास एक डेटा है जो अटेंडेंडन से डिलेटिव डेटा है जिसमें हमारे पास present और weekly of live and sick live है तो इस से डिलेटिव हमें यहां पर condition set करने हैं कि present है उसका एक अलग परमेट हो लिव है उसका अलग और विकली ओफ का अलग सीख लीप का अलग हो तो चलिए इसको करते हैं सबसे पहले जहां पे भी हमें यह condition लगाना है उसको हम select कर लेते हैं तो मैं इस area को select कर लेता हूं जहां तक हमारा attendance फील है उसके बाद हम condition and formatting पर क्रेंटिंग पे क्लिग करते हैं हाइलाइट सेल एंड रूलरो और उसके बाद टैक्स डैट कंटेंट इसपेशल क्लिक εκे अब सबसे पहले हम पी तर्फजेंट के लिए यहां पे एक रूलबनाएंगे इस रूल में हम कस्टम फॉर्मेट का यूज़ करते हैं इसमें सबसे पहले फिल कलर जो है वह हम ब्ल्यू ले लेते हैं और बॉर्डर ब्लैक है रहने देते हैं उसके बाद बॉल्ट देन हम इसमें यहां से कलर ले लेते हैं कलर हम रेडल लेते हैं देन ओके पर क्लिक करते हैं तो यह हमारा यहां पर अपलाई हो गया है उसके बाद हम यहां पर एल के लिए भी फार्मिट सेट करते हैं तो सबसे पहले हम सेम प्रोसेस कंडिशन पर जाते हैं उसके बाद और यहां पर हम एल के लिए एल के लिए यहां पर हम बनाते हैं तो सबसे पहले कस्टम फॉर्मिट बजाए उसके बाद बूल्ड और इसका कलर हम कुछ यह रखते हैं और फिल कलर हम इसको एलो दे देते हैं जैन ओके और ओके तो आप देख सकते हैं यहां पर हमारा यह कलर इसका चेंज हो गया है जो भी लिए उसके बाद सेम हम यहां पर आप फॉर्मेट शेल का यूज़ करते हैं सिक लिप के लिए और आप देख सकते हैं डबलू ओ अलग सही दिख रहा है तो हम इसके लिए भी रूल बना सकते हैं चलिए रूल बनाते हैं सबसे पहले हम इस एडिया को अब यहां पर हम जो रूल बनाने जा रहे हैं वह सी क्लिप के लीए रूल बनाने जा रहे हैं तो सी क्लिप पे क्लिक करते हैं और इसके लिए हम एक फॉर्मिट कस्टम फॉर्मिट लेускर यहां पर ग्रीन और सब्सक्रोंप फॉल्ट कर लिए और कलर जो हैम इसको यह और आएच ले ले कि लेते हैं ऑक है तो अब देख सबयाग इसका कलर चैंज होने लगा तो इस तरीके से आप डेटा को मैनेज कर सकते हैं आज के लिए बस इतना ही आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अंत में सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि इस पर Excel, Microsoft Word, PowerPoint, Computer Hardware Networking और भी बहुत सारे टिटोरियल डिजाइन किये जा रहे हैं थांक्स पर वाचिंग इस वीडियो